सीआईईटी NCERT की ओर से प्रस्तुत है अध्याय चार, Bharat Mein Khadya Suraksha, पृष्ठ संख्या इकतालीस। अवलोकन। खाद्य सुरक्षा का अर्थ है सभी लोगों के लिए सदैव भोजन की उपलब्धता, पहुँच और उसे प्राप्त करने का सामर्थ्य। जब भी अनाज के उत्पादन या उसके वितरण की समस्या आती है तो सहज ही निर्धन परिवार इससे अधिक प्रभावित होते हैं। खाद्य सुरक्षा, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, शासकीय सतर्कता और खाद्य सुरक्षा के खतरे की स्थिति में सरकार द्वारा की गई कार्रवाई पर निर्भर करती है। खाद्य सुरक्षा क्या है? जीवन के लिए भोजन उतना ही आवश्यक है जितना कि सांस लेने के लिए वायु। लेकिन खाद्य सुरक्षा मात्र दो जून की रोटी पाना नहीं है, बल्कि उससे कहीं अधिक है। खाद्य सुरक्षा के ये आयाम हैं। क, खाद्य उपलब्धता का तात्पर्य देश में खाद्य उत्पादन, खाद्य आयात और सरकारी अनाज भंडारों में संचित पिछले वर्षों के स्टॉक से है। ख, पहुँच का अर्थ है कि खाद्य प्रत्येक व्यक्ति को मिलता रहे। ग, सामर्थ्य का अर्थ है कि लोगों के पास अपनी भोजन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त और पौष्टिक भोजन खरीदने के लिए धन उपलब्ध हो। किसी देश में खाद्य सुरक्षा केवल तभी सुनिश्चित होती है जब एक, सभी लोगों के लिए पर्याप्त खाद्य उपलब्ध हो, दो, सभी लोगों के पास स्वीकार्य गुणवत्ता के खाद्य पदार्थ खरीदने की क्षमता हो और तीन, खाद्य की उपलब्धता में कोई बाधा नहीं हो। खाद्य सुरक्षा क्यों? समाज का अधिक गरीब वर्ग तो हर समय खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त हो सकता है, परंतु जब देश भूकंप, सूखा, बाढ़, सुनामी, फसलों के खराब होने से पैदा हुए अकाल आदि राष्ट्रीय आपदाओं से गुजर रहा हो, तो Nirdhanta रेखा से ऊपर के लोग भी खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त हो सकते हैं। 1970 के दशक में खाद्य सुरक्षा का अर्थ था आधारिक खाद्य पदार्थों की सदैव पर्याप्त उपलब्धता। अमर्त्य सेन ने खाद्य सुरक्षा में एक नया आयाम जोड़ा और हकदारियों के आधार पर खाद्य तक पहुँच पर जोर दिया। हकदारियों का अभिप्राय राज्य या सामाजिक रूप से उपलब्ध कराई गई अन्य पूर्तियों के साथ-साथ उन वस्तुओं से है जिनका उत्पादन और विनिमय बाजार में किसी व्यक्ति द्वारा किया जा सकता है। तदनुसार खाद्य सुरक्षा के अर्थ में काफी परिवर्तन हुआ है। विश्व खाद्य शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ पचानवे में ये घोषणा की गई कि वैयक्तिक, पारिवारिक, क्षेत्रीय, राष्ट्रीय तथा वैश्विक स्तर पर खाद्य सुरक्षा का अस्तित्व तभी है जब सक्रिय और स्वस्थ जीवन व्यतीत करने के लिए आहार संबंधी जरूरतों और खाद्य पदार्थों को पूरा करने के लिए पर्याप्त, सुरक्षित एवं पौष्टिक खाद्य तक सभी लोगों की भौतिक एवं आर्थिक पहुँच सदैव हो। खाद्य एवं कृषि संगठन उन्नीस सौ छियानवे, पृष्ठ तीन।
इसके अतिरिक्त घोषणा में ये भी स्वीकार किया गया कि खाद्य तक पहुँच बढ़ाने में Nirdhanta का उन्मूलन किया जाना परमावश्यक है। किसी आपदा के समय खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होती है? किसी प्राकृतिक आपदा जैसे सूखे के कारण खाद्यान्न की कुल उपज में गिरावट आती है। इससे प्रभावित क्षेत्र में खाद्य की कमी हो जाती है। खाद्य की कमी के कारण कीमतें बढ़ जाती हैं। कुछ लोग ऊँची कीमतों पर खाद्य पदार्थ नहीं खरीद सकते। अगर ये आपदा अधिक विस्तृत क्षेत्र में आती है या अधिक लंबे समय तक बनी रहती है तो भुखमरी की स्थिति पैदा हो सकती है। व्यापक भुखमरी से अकाल की स्थिति बन सकती है। अकाल के दौरान बड़े पैमाने पर मौतें होती हैं, जो भुखमरी तथा विवश होकर दूषित जल या सड़े भोजन के प्रयोग से फैलने वाली महामारियों तथा भुखमरी से उत्पन्न कमजोरी से रोगों के प्रति शरीर की प्रतिरोधी क्षमता में गिरावट के कारण होती है। भारत में जो सबसे भयानक अकाल पड़ा था, वो 1943 का बंगाल का अकाल था। इस अकाल में भारत के बंगाल प्रांत में 30 लाख लोग मारे गए थे। क्या आपको मालूम है कि बंगाल के अकाल में सबसे अधिक कौन लोग प्रभावित हुए? चावल की कीमतों में भारी वृद्धि से खेतीहर मजदूर, मछुआरे, परिवहन कर्मी और अन्य अनियमित श्रमिक सबसे अधिक प्रभावित हुए। इस अकाल में सबसे अधिक वही मरे। पृष्ठ संख्या बयालीस। सारणी 4.1 बंगाल प्रांत में चावल की उपज। इस बॉक्स में वर्ष, उत्पादन लाख टन में, आयात लाख टन में, निर्यात लाख टन में, कुल उपलब्धता लाख टन में। ये इस प्रकार है। वर्ष 1938 उत्पादन लाख टन पिचासी, आयात लाख टन उपलब्ध नहीं, निर्यात लाख टन उपलब्ध नहीं, कुल उपलब्धता लाख टन पिचासी। उन्नीस सौ उनतालीस उत्पादन लाख टन उनासी, आयात लाख टन शून्य चार, निर्यात लाख टन उपलब्ध नहीं, कुल उपलब्धता लाख टन तिरासी। वर्ष 1940 उत्पादन लाख टन बयासी, आयात लाख टन शून्य तीन, निर्यात आंकड़ा उपलब्ध नहीं है, कुल उपलब्धता लाख टन पिचासी। 1941 उत्पादन लाख टन अड़सठ, आयात लाख टन शून्य दो, निर्यात लाख टन आंकड़ा उपलब्ध नहीं है, कुल उपलब्धता लाख टन सत्तर। 1942 उत्पादन लाख टन तिरानवे, आयात लाख टन आंकड़ा उपलब्ध नहीं है, निर्यात लाख टन शून्य एक, कुल उपलब्धता लाख टन बानवे।
1943 उत्पादन लाख टन छिहत्तर, आयात लाख टन शून्य तीन, निर्यात लाख टन आंकड़ा उपलब्ध नहीं है, कुल उपलब्धता लाख टन उनासी। स्रोत सेन ए के उन्नीस सौ तिरासी पृष्ठ इकसठ। देखें इस अध्याय का संदर्भ। आइए चर्चा करें। कुछ लोगों का कहना है कि बंगाल का अकाल चावल की कमी के कारण हुआ था। सारणी 4.1 का अध्ययन करें और बताएँ कि क्या आप इस कथन से सहमत हैं? किस वर्ष में खाद्य उपलब्धता में भारी कमी हुई? चित्र 4.1 राहत केंद्र पर भुखमरी से पीड़ित लोग सन 1945। इस चित्र में पाँच व्यक्ति दिखाए गए हैं जिनके शरीर पर समुचित कपड़ा नहीं है और हड्डियाँ बाहर निकली हुई हैं। आयु वर्ग वृद्ध जान पड़ता है। दूसरा चित्र 4.2 1943 के बंगाल के अकाल के दौरान पूर्वी बंगाल के चटगांव जिले में गाँव छोड़कर जाता हुआ एक परिवार। इस चित्र में पाँच लोग दिखाए गए हैं जिनमें दो बालक हैं और एक बालिका तथा पति-पत्नी। ये भी भुखमरी के कारण गाँव छोड़ रहे हैं। पृष्ठ संख्या 43। सुझाए गए कार्य। क। चित्र 4.1 में आप क्या देखते हैं? ख। पहले चित्र में कौन सा आयु वर्ग दिख रहा है? ग। क्या आप कह सकते हैं कि चित्र 4.2 में दिखाया गया परिवार गरीब है? क्यों? घ। क्या आप अकाल पड़ने से पहले लोगों की जीविका के स्रोत के बारे में अनुमान लगा सकते हैं गाँव के संदर्भ में? ज्ञ। ज्ञात करें कि किसी राहत शिविर में प्राकृतिक आपदा के पीड़ितों को किस तरह की मदद दी जाती है। च। क्या आपने इस तरह के पीड़ितों की कभी धन, खाद्य, कपड़ों, दवाओं आदि के रूप में सहायता की है? परियोजना कार्य। भारत में अकाल संबंधी और सूचनाएँ एकत्र करें। भारत में बंगाल जैसा अकाल पुनः कभी नहीं पड़ा, लेकिन ये चिंता का विषय है कि आज भी उड़ीसा में कालाहांडी तथा काशीपुर जैसे स्थान हैं जहाँ अकाल जैसी दशाएँ अनेक वर्षों से बनी हुई हैं और ऐसी भी सूचना मिली है कि वहाँ भूख के कारण कुछ लोगों की मृत्यु भी हुई है। हाल के कुछ वर्षों में राजस्थान के बारन जिले, झारखंड के पलामू जिले तथा अन्य सुदूरवर्ती क्षेत्रों में भूख के कारण लोगों की मृत्यु की सूचना मिली है। अतः किसी भी देश में खाद्य सुरक्षा आवश्यक होती है ताकि सदैव खाद्य की उपलब्धता सुनिश्चित की जा सके।
खाद्य असुरक्षित कौन है? यद्यपि भारत में लोगों का एक बड़ा वर्ग खाद्य एवं पोषण की दृष्टि से असुरक्षित है, परंतु इससे सर्वाधिक प्रभावित वर्गों में ये वर्ग शामिल हैं। भूमिहीन, जो थोड़ी बहुत अथवा नगण्य भूमि पर निर्भर हैं, पारंपरिक दस्तकार, पारंपरिक सेवाएँ प्रदान करने वाले लोग, अपना छोटा मोटा काम करने वाले कामगार और निराश्रित तथा भिखारी। शहरी क्षेत्रों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित वे परिवार हैं जिनके कामकाजी सदस्य प्रायः कम वेतन वाले व्यवसायों और अनियत श्रम बाजार में काम करते हैं। ये कामगार अधिकतर मौसमी कार्यों में लगे हैं और उनको इतनी कम मजदूरी दी जाती है कि वे मात्र जीवित रह सकते हैं। रामू की कहानी। रामू रायपुर गाँव में कृषि क्षेत्रक में एक अनियत खेतीहर मजदूर के रूप में काम करता है। उसका सबसे बड़ा बेटा सोमू दस वर्ष का है। वो भी गाँव के सरपंच सतपाल सिंह के पशुओं की देखभाल करने वाले पाली के रूप में काम करता है। सोमू सरपंच के यहाँ पूरे वर्ष काम करता है और उसे इस काम के लिए सिर्फ़ एक हज़ार रुपए मिलते हैं। रामू के तीन और बेटे और दो बेटियाँ हैं, लेकिन वे अभी बहुत कम उम्र के हैं और वे खेत में काम नहीं कर सकते। रामू की पत्नी सुनहरी भी पशुओं की सफ़ाई करने और गोबर हटाने का काम अंशकालिक करती है। उसे अपने रोज़ाना काम के बदले आधा लीटर दूध और सब्जियों के साथ कुछ पका खाना मिलता है। इसके अलावा व्यस्त मौसम में वो अपने पति के साथ मिलकर खेतों में काम करती है और उनकी आमदनी बढ़ जाती है। कृषि एक मौसमी कार्य है और रामू को केवल बुआई, पौधारोपण और फ़सल की कटाई के समय काम मिलता है। वो वर्ष में फ़सल तैयार होने और पकने तक की अवधि के दौरान लगभग चार महीने बेरोजगार रहता है। तब वो दूसरे कार्यों में काम की तलाश करता है। कभी-कभी उसे ईंट भट्टे में या गाँव में चल रहे निर्माण कार्यों में काम मिल जाता है। रामू अपने इन प्रयासों से नकद या फिर वस्तु रूप में इतना कमा लेता है जिससे वो अपने परिवार के दो जून के भोजन के लिए ज़रूरी चीज़ें जुटा सके। बहरहाल, जब वो कहीं काम पाने में असफल रहता है तो उसे और उसके परिवार को वास्तव में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और कभी-कभी उसके छोटे बच्चों को भूखे पेट ही सोना पड़ता है। परिवार को दूध तथा सब्ज़ियाँ भोजन के साथ नियमित रूप से नहीं मिलती हैं। रामू कृषि कार्य की मौसमी प्रकृति के कारण अपनी बेरोजगारी के चार महीनों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित रहता है। पृष्ठ संख्या चवालीस। आइए चर्चा करें। एक, कृषि एक मौसमी क्रिया क्यों है? दो, रामू वर्ष के लगभग चार महीने बेरोजगार क्यों रहता है? तीन, जब रामू बेरोजगार होता है तो वो क्या करता है? चार, रामू के परिवार में पूरक आय कौन प्रदान करता है? पाँच, कोई भी काम पाने में असमर्थ होने पर रामू को कठिनाई क्यों होती है? छह, रामू खाद्य की दृष्टि से कब असुरक्षित होता है?
अहमद की कहानी, बॉक्स आरंभ। अहमद बंगलोर में रिक्शा चलाता है। वो अपने तीन भाइयों, दो बहनों और बूढ़े माँ बाप के साथ झुमरी तलैया से आया है। वो एक झुग्गी में रहता है। उसके परिवार के समस्त सदस्यों का पालन पोषण रिक्शा चलाने से होने वाली उसकी प्रतिदिन की आय पर निर्भर है। बहरहाल, उसका रोज़गार सुरक्षित नहीं है और उसकी आय प्रतिदिन घटती बढ़ती रहती है। कभी कभी वो इतना कमा लेता है कि समस्त दैनिक आवश्यकताओं की चीज़ें खरीदने के पश्चात अपनी आय में से कुछ बचा लेता है। अन्य दिनों में वो मुश्किल से इतना ही कमा पाता है जिससे वो दैनिक आवश्यकता की वस्तुएँ ही खरीद सके। सौभाग्यवश अहमद को एक पीला कार्ड प्राप्त है, जो Nirdhanta रेखा से नीचे के लोगों का पीडीएस कार्ड है। इस कार्ड से अहमद अपनी दैनिक जरूरतों के उपभोग के लिए पर्याप्त मात्रा में गेहूँ, चावल, चीनी और मिट्टी का तेल प्राप्त कर लेता है। वो इन चीज़ों को बाज़ार की कीमत से आधी कीमत पर प्राप्त कर लेता है। वो अपना मासिक भंडार उस विशेष दिन खरीदता है जिस दिन दुकान Nirdhanta रेखा के नीचे के लोगों के लिए खुलती है। इस तरह अहमद अपनी इस अपर्याप्त आय से अपने बड़े परिवार का किसी तरह पालन पोषण कर रहा है, जहाँ वो अकेला कमाने वाला सदस्य है। आइए चर्चा करें। एक, क्या रिक्शा चलाने से अहमद को नियमित आय होती है? दो, रिक्शा चलाने से होने वाली थोड़ी सी आय के बावजूद पीला कार्ड अहमद को अपना परिवार चलाने में कैसे मदद कर रहा है? तीन, रामू खाद्य की दृष्टि से कब असुरक्षित होता है? खाद्य पदार्थ खरीदने में असमर्थता के साथ सामाजिक संरचना भी खाद्य की दृष्टि से असुरक्षा में भूमिका निभाती है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ी जातियों के कुछ वर्गों, इनमें से निचली जातियाँ, इनका या तो भूमि का आधार कमज़ोर होता है या फिर उनकी भूमि की उत्पादकता बहुत कम होती है। वे खाद्य की दृष्टि से शीघ्र असुरक्षित हो जाते हैं। वे लोग भी खाद्य की दृष्टि से सर्वाधिक असुरक्षित होते हैं जो प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित हैं और जिन्हें काम की तलाश में दूसरी जगह जाना पड़ता है। कुपोषण से सबसे अधिक महिलाएँ प्रभावित होती हैं। ये गंभीर चिंता का विषय है, क्योंकि इससे अजन्मे बच्चों को भी कुपोषण का खतरा रहता है। खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त आबादी का बड़ा भाग गर्भवती तथा दूध पिला रही महिलाओं तथा पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों का है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य एवं पारिवारिक सर्वेक्षण एनएचएफएस उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे के अनुसार भारत में ऐसी महिलाओं और बच्चों की संख्या 11 करोड़ के लगभग है। देश के कुछ क्षेत्रों जैसे आर्थिक रूप से पिछड़े राज्य, जहाँ गरीबी अधिक है, आदिवासी और सुदूर क्षेत्र, प्राकृतिक आपदाओं से बार बार प्रभावित होने वाले क्षेत्र आदि में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की संख्या आनुपातिक रूप से बहुत अधिक है।
वास्तव में उत्तर प्रदेश, पूर्वी और दक्षिण पूर्वी हिस्से, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ भागों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की सर्वाधिक संख्या है। भुखमरी खाद्य की दृष्टि से असुरक्षा को इंगित करने वाला एक दूसरा पहलू है। भुखमरी गरीबी की एक अभिव्यक्ति मात्र नहीं है, ये गरीबी लाती है। इस तरह खाद्य की दृष्टि से सुरक्षित होने से वर्तमान में भुखमरी समाप्त हो जाती है और भविष्य में भुखमरी का खतरा कम हो जाता है। भुखमरी के दीर्घकालिक और मौसमी आयाम होते हैं। दीर्घकालिक भुखमरी मात्रा एवं या गुणवत्ता के आधार पर अपर्याप्त आहार ग्रहण करने के कारण होती है। गरीब लोग अपनी अत्यंत निम्न आय और जीवित रहने के लिए खाद्य पदार्थ खरीदने में अक्षमता के कारण दीर्घकालिक भुखमरी से ग्रस्त होते हैं। मौसमी भुखमरी फ़सल उपजाने और काटने के चक्र से संबद्ध है। ये ग्रामीण क्षेत्रों की कृषि क्रियाओं की मौसमी प्रकृति के कारण तथा नगरीय क्षेत्रों में अनियमित श्रम के कारण होती है, जैसे बरसात के मौसम में अनियत निर्माण श्रमिक को कम काम रहता है। इस तरह की भुखमरी तब होती है जब कोई व्यक्ति पूरे वर्ष काम पाने में अक्षम रहता है। पृष्ठ संख्या 45। सारणी 4.2 में दिखाया गया है कि भारत में मौसमी और साथ ही दीर्घकालिक भुखमरी के प्रतिशत में गिरावट आई है। सारणी 4.2 भारत में भुखमरी से ग्रस्त परिवारों का प्रतिशत। वर्ष, भुखमरी के प्रकार, मौसमी, दीर्घकालिक, कुल। वर्ष, ग्रामीण उन्नीस सौ तिरासी, मौसमी 16.2, दीर्घकालिक 2.3, कुल 18.5। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे, मौसमी 4.2, दीर्घकालिक 0.9, कुल 5.1। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार, मौसमी 2.6, दीर्घकालिक 0.7, कुल 3.3। शहरी मौसमी भुखमरी उन्नीस सौ तिरासी पाँच दशमलव छः, दीर्घकालिक शून्य दशमलव आठ, कुल छह दशमलव चार। उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे मौसमी एक दशमलव एक, दीर्घकालिक शून्य दशमलव पाँच, कुल एक दशमलव छः। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार मौसमी भुखमरी शून्य दशमलव छः, दीर्घकालिक शून्य दशमलव तीन, कुल शून्य दशमलव नौ। स्रोत सागर 2004 विद्या। देखें इस अध्याय का संदर्भ।
स्वतंत्रता के बाद खाद्यान्नों में आत्मनिर्भर होना भारत का लक्ष्य रहा है। स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय नीति निर्माताओं ने खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के सभी उपाय किए। भारत ने कृषि में एक नई रणनीति अपनाई, जिसकी परिणति हरित क्रांति में हुई, विशेषकर गेहूँ और चावल के उत्पादन में। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने जुलाई 1968 में गेहूँ क्रांति शीर्षक से एक विशेष डाक टिकट जारी कर कृषि के क्षेत्र में हरित क्रांति की प्रभावशाली प्रगति को आधिकारिक रूप से दर्ज किया। गेहूँ की सफलता के बाद चावल के क्षेत्र में इस सफलता की पुनरावृत्ति हुई। बहरहाल, अनाज की उपज में वृद्धि समानुपातिक नहीं थी। पंजाब और हरियाणा में सर्वाधिक वृद्धि दर दर्ज की गई, जहाँ अनाजों का उत्पादन 1964-65 के बहत्तर दशमलव तीन लाख टन की तुलना में बढ़कर 2009-2010 में 218 करोड़ टन पर पहुँच गया, जो अब तक का सर्वाधिक ऊँचा रिकॉर्ड था। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा और पूर्वोत्तर राज्यों में उत्पादन का स्तर पिछड़ता रहा। दूसरी तरफ़ तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में चावल के उत्पादन में उल्लेखनीय वृद्धि हुई। पृष्ठ 45 पर ही एक चित्र है, चित्र संख्या 4.3। इसमें पंजाब का एक किसान दर्शाया गया है। ये किसान एच why we प्रकारों वाले गेहूँ के एक खेत के सामने है, जिस पर हरित क्रांति आधारित है। सुझाई गई क्रियाएँ। निकट के किसी गाँव में कुछ खेतों पर जाएँ और किसानों द्वारा उपजाई गई खाद्य फ़सलों का ब्यौरा एकत्रित करें। Bharat Mein Khadya Suraksha. सत्तर के दशक के प्रारंभ में हरित क्रांति के आने के बाद से मौसम की विपरीत दशाओं के दौरान भी देश में अकाल नहीं पड़ा है। देश भर में उपजाई जाने वाली विविध फ़सलों के कारण भारत पिछले तीस वर्षों के दौरान खाद्यान्नों के मामले में आत्मनिर्भर बन गया है। सरकार द्वारा सावधानी पूर्वक तैयार की गई खाद्य सुरक्षा व्यवस्था के कारण देश में खराब मौसम स्थितियों के बावजूद अथवा किसी अन्य कारण से अनाज की उपलब्धता और भी सुनिश्चित हो गई। इस व्यवस्था के दो घटक हैं, क, बफर स्टॉक और ख, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। पृष्ठ छियालीस। आरेख 4.1 भारत में अनाज की उपज करोड़ टन। वर्ष 1960-61 अनुमानतः 50 करोड़ टन। 1970-71 अनुमानतः 100 करोड़ टन। 1980-81 अनुमानतः 100 करोड़ टन। 1990-91 अनुमानतः 150 करोड़ टन।
2000 2001 अनुमानतः 150 करोड़ टन। 2001-2002 अनाज की उपज 200 करोड़ टन। वर्ष 2002-2003 अनुमानतः 150 करोड़ टन। वर्ष 2003-2004 अनाज की उपज 200 करोड़ टन। 2005-2006 अनाज की उपज अनुमानतः 200 करोड़ टन। 2009-2010 अनाज की उपज करोड़ टन, अनुमानतः 200 करोड़ टन। स्रोत आर्थिक सर्वेक्षण 2011-2012। आइए चर्चा करें। आरेख 4.1 का अध्ययन करें और इन प्रश्नों के उत्तर दें। एक, हमारे देश में किस वर्ष में अनाज उत्पादन 200 करोड़ टन प्रतिवर्ष से अधिक हुआ? दो, भारत में किस दशक में अनाज उत्पादन में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि हुई? तीन, क्या 2000 2001 से भारत में उत्पादन में वृद्धि स्थायी है? बफर स्टॉक क्या है? बफर स्टॉक भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के माध्यम से सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज, गेहूँ और चावल का भंडार है। भारतीय खाद्य निगम अधिशेष उत्पादन करने वाले राज्यों में किसानों से गेहूँ और चावल खरीदता है। किसानों को उनकी फसल के लिए पहले से घोषित कीमतें दी जाती हैं। इस मूल्य को न्यूनतम समर्थित कीमत कहा जाता है। इन फसलों के उत्पादन को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से बुआई के मौसम से पहले सरकार न्यूनतम समर्थित कीमत की घोषणा करती है। खरीदे हुए अनाज खाद्य भंडारों में रखे जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि सरकार बफर स्टॉक क्यों बनाती है? ऐसा कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज के वितरण के लिए किया जाता है। इस कीमत को निर्गम कीमत भी कहते हैं। ये खराब मौसम में या फिर आपदा काल में अनाज की कमी की समस्या हल करने में भी मदद करता है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है? भारतीय खाद्य निगम द्वारा अधिप्राप्त अनाज को सरकार विनियमित राशन दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब वर्गों में वितरित करती है। इसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस कहते हैं। अब अधिकांश क्षेत्रों, गाँवों, कस्बों और शहरों में राशन की दुकानें हैं। देश भर में लगभग साढ़े पाँच लाख राशन की दुकानें हैं। राशन की दुकानों में, जिन्हें उचित दर वाली दुकानें कहा जाता है, चीनी, खाद्यान्न और खाना पकाने के लिए मिट्टी के तेल का भंडार होता है। ये सब बाजार कीमत से कम कीमत पर लोगों को बेचा जाता है। राशन कार्ड रखने वाला कोई भी परिवार प्रतिमाह इनकी एक अनुबंधित मात्रा, जैसे 35 किलोग्राम अनाज, 5 लीटर मिट्टी का तेल, 5 किलोग्राम चीनी आदि निकटवर्ती राशन की दुकान से खरीद सकता है।
राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं। क, निर्धनों में भी निर्धन लोगों के लिए अंत्योदय कार्ड। ख, Nirdhanta रेखा से नीचे के लोगों के लिए बीपीएल कार्ड। और ग, अन्य लोगों के लिए एपीएल कार्ड। पृष्ठ सैंतालीस। सुझाई गई क्रियाएँ। अपने इलाके की राशन की दुकान पर जाएँ और वहाँ से ये ब्यौरा प्राप्त करें। एक, राशन की दुकान कब खुलती है? दो, राशन की दुकान पर कौन-कौन सी चीजें बेची जाती हैं? तीन, Nirdhanta की रेखा से नीचे वाले परिवारों के लिए राशन की दुकान के चावल और चीनी की कीमत की तुलना किसी अन्य किराने की दुकान की कीमतों से करें। पता लगाएँ। एक, क्या आपके पास राशन कार्ड है? दो, इस राशन कार्ड से आपके परिवार ने हाल में कौन सी चीज खरीदी है? तीन, क्या उन्हें किसी तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है? चार, राशन की दुकानें क्यों जरूरी हैं? पृष्ठ सैंतालीस पर ही एक चित्र है, चित्र संख्या 4.4। इसमें कुछ महिलाएँ कतार में लगी हैं और राशन की दुकान पर खड़ी हैं, राशन ले रही हैं। भारत में राशन व्यवस्था की शुरुआत बंगाल के अकाल की पृष्ठभूमि में 1940 के दशक में हुई। हरित क्रांति से पूर्व भारी खाद्य संकट के कारण 60 के दशक के दौरान राशन प्रणाली पुनर्जीवित की गई। गरीबी के उच्च स्तरों को ध्यान में रखते हुए 70 के दशक के मध्य एनएसएसओ की रिपोर्ट के अनुसार खाद्य संबंधी तीन महत्वपूर्ण अंतःक्षेप कार्यक्रम प्रारंभ किए गए। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जो पहले से ही थी लेकिन उसे और मजबूत किया गया। एकीकृत बाल विकास सेवाएँ आईसीडीएस, जो प्रायोगिक आधार पर 1975 में शुरू की गईं, और काम के बदले अनाज एफएफडब्ल्यू 1977-78 में प्रारंभ। इन वर्षों में कई नए कार्यक्रम शुरू किए गए हैं और कार्यक्रमों को चलाने के बढ़ते अनुभवों के आधार पर अन्य कार्यक्रमों का पुनर्गठन किया गया। वर्तमान में अनेक गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम पीएपी चल रहे हैं, जो अधिकतर ग्रामीण क्षेत्रों में हैं। इनमें स्पष्ट रूप से घटक खाद्य भी है, जहाँ सार्वजनिक वितरण प्रणाली, दोपहर का भोजन आदि विशेष रूप से खाद्य की दृष्टि से सुरक्षा के कार्यक्रम हैं। अधिकतर पीएपी भी खाद्य सुरक्षा बढ़ाते हैं। रोजगार कार्यक्रम गरीबों की आय में बढ़ोतरी कर खाद्य सुरक्षा में बड़ा योगदान करते हैं। सुझाए गए क्रियाकलाप। सरकार की ओर से शुरू किए गए खाद्य पर आधारित कार्यक्रमों की विस्तृत जानकारी एकत्र करें। संकेत, ग्रामीण वेतन रोजगार कार्यक्रम, रोजगार गारंटी योजना, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, दोपहर का भोजन, एकीकृत बाल विकास सेवाएँ आदि। अपने शिक्षक के साथ चर्चा करें। पृष्ठ संख्या 48। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की वर्तमान स्थिति। सार्वजनिक वितरण प्रणाली खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने की दिशा में भारत सरकार का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कदम है।
प्रारंभ में ये प्रणाली सबके लिए थी और निर्धनों और गैर निर्धनों के बीच कोई भेद नहीं किया जाता था। बाद के वर्षों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली को अधिक दक्ष और अधिक लक्षित बनाने के लिए संशोधित किया गया। उन्नीस सौ बानवे में देश के 1700 ब्लॉकों में संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली आरपीडीएस शुरू की गई। इसका लक्ष्य दूरदराज और पिछड़े क्षेत्रों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली से लाभ पहुंचाना था। जून उन्नीस सौ सत्तानवे से सभी क्षेत्रों में गरीबों को लक्षित करने के सिद्धांत को अपनाने के लिए लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली टीपीडीएस प्रारंभ की गई। ये पहला मौका था जब निर्धनों और गैर निर्धनों के लिए विभेदक कीमत नीति अपनाई गई। इसके अलावा सन 2000 में दो विशेष योजनाएँ अंत्योदय अन्न योजना और अन्नपूर्णा योजना प्रारंभ की गईं। ये योजनाएँ क्रमशः गरीबों में भी सर्वाधिक गरीब और दीन वरिष्ठ नागरिक समूहों पर लक्षित हैं। इन दोनों योजनाओं का संचालन सार्वजनिक वितरण प्रणाली के वर्तमान नेटवर्क से जोड़ दिया गया है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं का सारांश सारणी 4.3 में दिया गया है। इसी पृष्ठ पर सारणी 4.3 सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएँ। योजना का काम, आरंभ का वर्ष, लक्षित समूह, अद्यतन मात्रा, निर्गम कीमत रुपया प्रति किलोग्राम। योजना का काम सार्वजनिक वितरण प्रणाली, आरंभ का वर्ष उन्नीस सौ बानवे तक, लक्षित समूह सर्वजनीन, अद्यतन मात्रा संकेतित नहीं। निर्गम कीमत रुपया प्रति किलोग्राम, गेहूँ दो दशमलव तीन चार, चावल दो दशमलव आठ नौ। संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, आरंभ का वर्ष उन्नीस सौ बानवे, लक्षित समूह पिछड़े ब्लॉक, अद्यतन मात्रा 20 किलोग्राम खाद्यान्न, निर्गम कीमत गेहूँ दो दशमलव आठ शून्य रुपये प्रति किलोग्राम, चावल तीन दशमलव सात सात रुपये प्रति किलोग्राम। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, आरंभ का वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे, लक्षित समूह निर्धन और गैर निर्धन, अद्यतन मात्रा 35 किलोग्राम खाद्यान्न, निर्गम कीमत बीपीएल गेहूँ ढाई रुपया प्रति किलोग्राम, चावल साढ़े तीन रुपया प्रति किलोग्राम, एपीएल गेहूँ साढ़े चार रुपया प्रति किलोग्राम, चावल सात रुपया प्रति किलोग्राम। अंत्योदय अन्न योजना, आरंभ का वर्ष 2000, लक्षित समूह निर्धनों में सबसे निर्धन, अद्यतन मात्रा 35 किलोग्राम खाद्यान्न, गेहूँ दो रुपया प्रति किलोग्राम, चावल तीन रुपया प्रति किलोग्राम। अन्नपूर्णा योजना, आरंभ का वर्ष 2000, लक्षित समूह दीन वरिष्ठ नागरिक, अद्यतन मात्रा 10 किलोग्राम खाद्यान्न, निर्गम कीमत निशुल्क। नोट, बीपीएल Nirdhanta रेखा से नीचे, एपीएल Nirdhanta रेखा से ऊपर, स्रोत आर्थिक सर्वेक्षण। इन वर्षों के दौरान सार्वजनिक वितरण प्रणाली मूल्यों को स्थिर बनाने और सामर्थ्य अनुसार कीमतों पर उपभोक्ताओं को खाद्यान्न उपलब्ध कराने की सरकार की नीति में सर्वाधिक प्रभावी साधन सिद्ध हुई है। इसने देश के अनाज की अधिशेष क्षेत्रों से कमी वाले क्षेत्रों में खाद्य पूर्ति के माध्यम से अकाल और भुखमरी की व्यापकता को रोकने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसके अतिरिक्त आमतौर पर निर्धन परिवारों के पक्ष में कीमतों का संशोधन होता रहा है। न्यूनतम समर्थित कीमत और अधिप्राप्ति ने खाद्यान्नों के उत्पादन की वृद्धि में योगदान दिया है तथा कुछ क्षेत्रों में किसानों को आय सुरक्षा प्रदान की है। तथापि सार्वजनिक वितरण प्रणाली को अनेक आधारों पर कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ा है। अनाजों से ठसाठस भरे अन्न भंडारों के बावजूद भुखमरी की घटनाएँ हो रही हैं। एफसीआई के भंडार अनाज से भरे हैं। कहीं अनाज सड़ रहा है तो कुछ स्थानों पर चूहे अनाज खा रहे हैं। आरेख 4.2 वर्ष 2002 तक खाद्यान्न के बढ़ते हुए स्टॉक को बता रहा है। आरेख 4.2 केंद्रीय खाद्यान्न, गेहूँ और चावल स्टॉक और न्यूनतम बफर प्रतिमान करोड़ टन। जुलाई 2001 वास्तविक स्टॉक 24.3, बफर स्टॉक इकसठ दशमलव सात। जुलाई 2002 वास्तविक स्टॉक 24.3, बफर स्टॉक तिरसठ। जुलाई 2003 वास्तविक स्टॉक 24.3, बफर स्टॉक 35.2। जुलाई 2004 वास्तविक स्टॉक 24.3, बफर स्टॉक उनतीस दशमलव नौ। जुलाई 2012 वास्तविक स्टॉक 33, बफर स्टॉक बयासी दशमलव तीन करोड़ टन। स्रोत आर्थिक सर्वेक्षण 2012। राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम। राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम 14 नवंबर 2004 को पूरक श्रम रोजगार के सृजन को तीव्र करने के उद्देश्य से देश के 150 सर्वाधिक पिछड़े जिलों में प्रारंभ किया गया था। ये कार्यक्रम उन समस्त ग्रामीण गरीबों के लिए है जिन्हें वेतन रोजगार की आवश्यकता है और जो अकुशल शारीरिक श्रम करने के इच्छुक हैं।
इसे शत प्रतिशत केंद्र द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम के रूप में लागू किया गया और राज्यों को निःशुल्क अनाज मुहैया कराया जाता रहा है। जिला स्तर पर कलेक्टर शीर्ष अधिकारी है और उन पर इस कार्यक्रम की योजना बनाने, कार्यान्वयन, समन्वयन और पर्यवेक्षण की ज़िम्मेदारी है। वर्ष 2004-2005 में इस कार्यक्रम के लिए 20 लाख टन अनाज के अतिरिक्त 2020 करोड़ रुपए नियत किए गए हैं। पृष्ठ उनचास, आओ चर्चा करें। आरेख 4.2 का अध्ययन करें और इन प्रश्नों के उत्तर दें। हाल में किस वर्ष में सरकार के पास खाद्यान्न का स्टॉक सबसे अधिक था? एफसीआई का न्यूनतम बफर स्टॉक प्रतिमान क्या है? एफसीआई के भंडारों में खाद्यान्न ठसाठस क्यों भरा हुआ है? अंत्योदय अन्न योजना। अंत्योदय अन्न योजना दिसंबर 2000 में शुरू की गई थी। इस योजना के अंतर्गत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में आने वाले Nirdhanta रेखा से नीचे के परिवारों में से एक करोड़ लोगों की पहचान की गई। संबंधित राज्य के ग्रामीण विकास विभागों ने गरीबी रेखा से नीचे के गरीब परिवारों को सर्वेक्षण के द्वारा चुना। दो रुपये प्रति किलोग्राम गेहूँ और तीन रुपये प्रति किलोग्राम की अत्यधिक आर्थिक सहायता प्राप्त दर पर प्रत्येक पात्र परिवार को 25 किलोग्राम अनाज उपलब्ध कराया गया। अनाज की ये मात्रा अप्रैल 2002 में 25 किलोग्राम से बढ़ाकर 35 किलोग्राम कर दी गई। जून 2003 और अगस्त 2004 में इसमें 50-50 लाख अतिरिक्त बीपीएल परिवार दो बार जोड़े गए। इससे इस योजना में आने वाले परिवारों की संख्या दो करोड़ हो गई। सहायकी अर्थात सब्सिडी वो भुगतान है जो सरकार द्वारा किसी उत्पादक को बाजार कीमत की अनुपूर्ति के लिए किया जाता है। सहायकी से घरेलू उत्पादकों के लिए ऊँची आय कायम रखते हुए उपभोक्ता कीमतों को कम किया जा सकता है। पृष्ठ संख्या 50। जुलाई 2012 में एफसीआई के पास गेहूँ और चावल का भंडार बयासी करोड़ टन था, जो 33 करोड़ टन के न्यूनतम बफर प्रतिमान से बहुत अधिक था। बाद के वर्षों में भंडार में कमी आई, फिर भी ये बफर स्टॉक प्रतिमानों से लगातार ऊँचा बना रहा। सरकार द्वारा शुरू की गई विभिन्न योजनाओं के अधीन खाद्यान्नों के वितरण के द्वारा स्थिति में सुधार हुआ। अनाज वितरण से हालात सुधरे। इस बात पर आम सहमति है कि बफर स्टॉक का उच्च स्तर बेहद अवांछनीय है और ये बर्बादी भी है। विशाल खाद्य स्टॉक का भंडारण, बर्बादी और अनाज की गुणवत्ता में ह्रास के अतिरिक्त उच्च रखरखाव लागत के लिए भी जिम्मेदार है। न्यूनतम समर्थित कीमत को कुछ वर्ष के लिए स्थिर रखने पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। इस पृष्ठ पर एक चित्र है, चित्र संख्या 4.5। भंडारों में खाद्यान्न ले जाते हुए किसान दर्शाए गए हैं।
वर्धित न्यूनतम समर्थित कीमत पर अनाज की अधिक खरीदारी प्रमुख अनाज उत्पादक राज्यों जैसे पंजाब, हरियाणा और आंध्र प्रदेश की ओर से डाले गए दबावों का नतीजा है। इसके अलावा चूँकि खरीदारी कुछ समृद्ध क्षेत्रों पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और कुछ सीमा तक पश्चिम बंगाल में मुख्यतः दो फ़सलों गेहूँ और चावल तक सीमित है। न्यूनतम समर्थित कीमत में वृद्धि ने विशेषतया खाद्यान्नों के अधिशेष वाले राज्यों के किसानों को अपनी भूमि पर मोटे अनाजों की खेती समाप्त कर धान और गेहूँ उपजाने के लिए प्रेरित किया है, जबकि मोटे अनाज गरीबों का प्रमुख भोजन है। धान की खेती के लिए सघन सिंचाई से पर्यावरण और जल स्तर में गिरावट भी आई है, जिससे इन राज्यों में कृषिगत विकास को बनाए रखने में खतरा पैदा हो गया है। न्यूनतम समर्थित कीमतों के बढ़ने से सरकार की खाद्यान्नों की वसूली अनुरक्षण लागत बढ़ गई है। एफसीआई की बढ़ती परिवहन और भंडारण लागत ने इसे और बढ़ा दिया है। चिंता का एक और प्रमुख कारण सार्वजनिक वितरण प्रणाली की विफलता रही है, जो इस तथ्य से स्पष्ट है कि अखिल भारतीय स्तर पर पीडीएस खाद्यान्नों की औसत उपभोग मात्रा एक किलोग्राम प्रति व्यक्ति प्रति माह है। बिहार, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति उपभोग का आंकड़ा 300 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रति माह से भी कम है। इसके विपरीत केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु जैसे अधिकतर दक्षिणी राज्यों में और हिमाचल प्रदेश में औसत उपभोग तीन से चार किलोग्राम प्रति व्यक्ति प्रति माह के बीच है। फलस्वरूप निर्धनों को अपनी खाद्य आवश्यकताओं के लिए राशन दुकान की बजाय बाज़ार पर निर्भर होना पड़ता है। मध्य प्रदेश में निर्धनों द्वारा गेहूँ और चावल के उपभोग का मात्र पाँच प्रतिशत राशन की दुकानों के माध्यम से पूरा होता है। उत्तर प्रदेश और बिहार में ये प्रतिशत और भी कम है। पीडीएस डीलर अधिक लाभ कमाने के लिए अनाज को खुले बाज़ार में बेचना, राशन दुकानों में घटिया अनाज बेचना, दुकान कभी कभार खोलना जैसे अपचार करते हैं। राशन दुकानों में घटिया किस्म के अनाज का पड़ा रहना आम बात है जो बिक नहीं पाता। ये एक बड़ी समस्या साबित हो रही है। जब राशन की दुकानें इन अनाजों को बेच नहीं पाती तो एफसीआई के गोदामों में अनाज का विशाल स्टॉक जमा हो जाता है। हाल के वर्षों में एक और कारण से सार्वजनिक वितरण प्रणाली में गिरावट आई है। पहले प्रत्येक परिवार के पास निर्धन या गैर निर्धन राशन कार्ड था, जिसमें चावल, गेहूँ, चीनी आदि वस्तुओं का एक निश्चित कोटा होता था। ये प्रत्येक परिवार को एक समान निम्न कीमत पर बेचे जाते थे।
आज आप जो तीन प्रकार के कार्ड और कीमतों की श्रृंखला देखते हैं, पहले ये नहीं थी। बड़ी संख्या में परिवार राशन की दुकानों से अनाज खरीद सकते थे। हाँ, उनका कोटा निश्चित था। इसमें निम्न आय वर्ग के परिवार शामिल थे, जिनकी आय Nirdhanta रेखा से नीचे के परिवार की आय से थोड़ी ही अधिक थी। अब तीन भिन्न कीमतों वाले टीपीडीएस की व्यवस्था में Nirdhanta रेखा से ऊपर वाले किसी भी परिवार को राशन दुकान पर बहुत कम छूट मिलती है। एपीएल परिवारों के लिए कीमतें लगभग उतनी ही ऊँची हैं जितनी खुले बाजार में, इसलिए राशन की दुकान से इन चीजों की खरीदारी के लिए उनको बहुत कम प्रोत्साहन प्राप्त है। पृष्ठ संख्या इक्यावन। सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में भूमिका। भारत में विशेषकर देश के दक्षिणी और पश्चिमी भागों में सहकारी समितियाँ भी खाद्य सुरक्षा में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। सहकारी समितियाँ निर्धन लोगों को खाद्यान्न की बिक्री के लिए कम कीमत वाली दुकानें खोलती हैं। उदाहरणार्थ, तमिलनाडु में जितनी राशन की दुकानें हैं, उनमें से करीब चौरानवे प्रतिशत सहकारी समितियों के माध्यम से चलाई जा रही हैं। दिल्ली में मदर डेयरी उपभोक्ताओं को दिल्ली सरकार द्वारा निर्धारित नियंत्रित दरों पर दूध और सब्जियाँ उपलब्ध कराने में तेजी से प्रगति कर रही है। गुजरात में दूध तथा दुग्ध उत्पादों में अमूल एक और सफल सहकारी समिति का उदाहरण है। इसने देश में श्वेत क्रांति ला दी है। देश के विभिन्न भागों में कार्यरत सहकारी समितियों के और अनेक उदाहरण हैं, जिन्होंने समाज के विभिन्न वर्गों के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित कराई है। इसी तरह महाराष्ट्र में academy of development science ADS ने विभिन्न क्षेत्रों में अनाज बैंकों की स्थापना के लिए गैर सरकारी संगठनों के नेटवर्क में सहायता की है। एडीएस गैर सरकारी संगठनों के लिए खाद्य सुरक्षा के विषय में प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण कार्यक्रम संचालित करती है। अनाज बैंक अब धीरे-धीरे महाराष्ट्र के विभिन्न भागों में खुलते जा रहे हैं। अनाज बैंकों की स्थापना गैर सरकारी संगठनों के माध्यम से उन्हें फैलाने और खाद्य सुरक्षा पर सरकार की नीति को प्रभावित करने में एडीएस की कोशिश रंग ला रही है। एडीएस अनाज बैंक कार्यक्रम को एक सफल और नए प्रकार के खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम के रूप में स्वीकृति मिली है। सारांश। किसी देश की खाद्य सुरक्षा तब सुनिश्चित होती है जब उसके सभी नागरिकों को पोषक भोजन उपलब्ध होता है। सभी व्यक्तियों के पास स्वीकार्य गुणवत्ता के खाद्य खरीदने की सामर्थ्य होती है और भोजन तक पहुँचने में कोई अवरोध नहीं होता। Nirdhanta रेखा से नीचे रह रहे लोग खाद्य की दृष्टि से सदैव ही असुरक्षित रह सकते हैं, जबकि संपन्न लोग भी आपदाओं के समय खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित हो सकते हैं। यद्यपि भारत में लोगों का एक बड़ा वर्ग खाद्य और पोषक तत्वों की असुरक्षा से ग्रस्त है, सबसे अधिक प्रभावित समूह ग्रामीण क्षेत्रों में भूमिहीन और गरीब परिवार, बहुत कम वेतन वाले कार्यों में लगे लोग और शहरी क्षेत्रों में मौसमी कार्यों में लगे अनियत श्रमिक हैं।
देश के कुछ क्षेत्रों में खाद्य की दृष्टि से असुरक्षित लोगों की बड़ी संख्या तुलनात्मक रूप से बहुत अधिक है, जैसे आर्थिक रूप से पिछड़े राज्यों में जहाँ बहुत अधिक गरीबी है, जनजातियों वाले व दूरस्थ क्षेत्रों में और ऐसे क्षेत्रों में जहाँ प्राकृतिक आपदाएँ आती रहती हैं। समाज के सभी वर्गों के लिए खाद्य की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए भारत सरकार ने सावधानीपूर्वक खाद्य सुरक्षा प्रणाली तैयार की है, जिसके दो घटक हैं, क बफर स्टॉक और ख सार्वजनिक वितरण प्रणाली। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अतिरिक्त कई Nirdhanta उन्मूलन कार्यक्रम भी शुरू किए गए, जिनमें खाद्य सुरक्षा का घटक भी शामिल था। इनमें से कुछ कार्यक्रम हैं एकीकृत बाल विकास सेवाएँ, काम के बदले अनाज, दोपहर का भोजन, अंत्योदय अन्न योजना आदि। खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराने में सरकार की भूमिका के अतिरिक्त अनेक सहकारी समितियाँ और गैर सरकारी संगठन भी हैं जो इस दिशा में तेजी से काम कर रहे हैं। पृष्ठ संख्या बावन। अभ्यास। एक, Bharat Mein Khadya Suraksha कैसे सुनिश्चित की जाती है? दो, कौन लोग खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हो सकते हैं? तीन, भारत में कौन से राज्य खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हैं? चार, क्या आप मानते हैं कि हरित क्रांति ने भारत को खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बना दिया है? कैसे? पाँच, भारत में लोगों का एक वर्ग अब भी खाद्य से वंचित है, व्याख्या कीजिए। छह, जब कोई आपदा आती है तो खाद्य पूर्ति पर क्या प्रभाव होता है? सात, मौसमी भुखमरी और दीर्घकालिक भुखमरी में भेद कीजिए। आठ, गरीबों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए सरकार ने क्या किया? सरकार की ओर से शुरू की गई किन्हीं दो योजनाओं की चर्चा कीजिए। नौ, सरकार बफर स्टॉक क्यों बनाती है? दस, टिप्पणी लिखें। क, न्यूनतम समर्थित कीमत, ख, बफर स्टॉक, ग, निर्गम कीमत, घ, उचित दर की दुकान। ग्यारह, राशन की दुकानों के संचालन में क्या समस्याएँ हैं? बारह, खाद्य और संबंधित वस्तुओं को उपलब्ध कराने में सहकारी समितियों की भूमिका पर एक टिप्पणी लिखें। संदर्भ, देव एस महेंद्र, कानन के पी और रामचंद्रन नीरा, संपादित 2003। Towards a food secure India, issues and policies, institute for human development, New Delhi. HFO उन्नीस सौ छियानवे, वर्ल्ड फूड समिट उन्नीस सौ पचानवे, food and agricultural organisation, Rome. आर्थिक सर्वेक्षण 2002 से 2003, 2003 2004, 2004 2005, वित्त मंत्रालय, भारत सरकार, नई दिल्ली।
IIPS 2000 National Health and Family Survey 2 International Institute of Population Sciences Mumbai. Sagar Vidya 2004 Food Security in India paper presented in ADRF IFRI final meeting on food security in India सितंबर 10 11 New Delhi. Saxena NC 2004 Synergising Government Effort for Food Security Swaminathan MS और मेडरानो पेड्रो संपादित में Towards Hunger Free India East West Books Chennai. Saxena NC 2004 Reorganising Policies and Delivery for Alleviating Hunger and Malnutrition National Food Security Summit New Delhi में प्रस्तुत पर्चा। सेन ए के उन्नीस सौ तिरासी Poverty and Famines an essay on Enlightenment and Deprivation Oxford University Press. Sharma Rekha और मीनाक्षी जेवी 2004 Micronutrient Deficiencies in Rural Diets Towards Hunger Free India From Vision to Action Proceedings of Consultation on Towards Hunger Free India Countdown from 2007 New Delhi. UN 1975 Report of the World Food Conference 1975 Rome United Nations New York. अध्याय समाप्त।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा-9 की ध्वनि पाठ्यपुस्तक अर्थशास्त्र। ध्वनि अंकन बटिलेंग लिंगडोह और शानू मुक्सीम। निर्माण तथा ध्वनि संपादन विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi.